सब्सक्राइब करें मेरे channel S K coaching centre dot com को और बेल आइकन दबाएँ मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजय और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel S K coaching centre dot com. मेरा यह वीडियो ट्यूटोरियल उन बच्चों के लिए है जो वर्ष 2019 में इंटर और मैट्रिक की परीक्षा देने जा रहे हैं और यह उसी परीक्षा से संबंधित मेरा यह वीडियो ट्यूटोरियल है। इसे जानें और समझें। बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर के लिए फॉर्म भरने की तिथि घोषित कर दी है। यह ब्रेकिंग न्यूज़ फिर से मैं एक बार आप लोगों के लिए लाया हूँ और आप देखें कि बिहार बोर्ड ने इंटर और मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2019 के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी है। मैट्रिक के लिए 14 सितंबर से परीक्षा फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू होगी। मैट्रिक के लिए 14 से 18 सितंबर तक, ये भी जान लें कि अभी तक आपने जो रजिस्ट्रेशन कराया था तो वह रजिस्ट्रेशन कार्ड भी आपको अभी नहीं मिला है, तो फॉर्म कैसे भरेंगे? तो ध्यान दें कि 14 से 18 सितंबर तक स्कूल और कॉलेज प्रशासन परीक्षार्थियों को रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ परीक्षा फॉर्म डाउनलोड करके देंगे। फिर उस परीक्षा फॉर्म को परीक्षार्थी द्वारा भरा जाएगा। इसके बाद स्कूल और कॉलेज प्रशासन द्वारा 19 से 25 सितंबर के बीच ऑनलाइन बिहार बोर्ड के पोर्टल पर जाकर अपलोड करना होगा। यहाँ यहाँ यह ध्यान देने वाली बात है कि आपको ऑनलाइन नहीं करनी है, यह स्कूल के द्वारा किया जाएगा। आपको फॉर्म भर करके दे देनी है। 19 से 25 सितंबर के बीच मैट्रिक के बच्चे ध्यान रखें। उसी तरह इंटर के परीक्षार्थियों को के लिए रजिस्ट्रेशन जो नंबर है, रजिस्ट्रेशन जो कराए थे उसके साथ परीक्षा फॉर्म भी 20 से 25 सितंबर के बीच, याद रखें तारीख 20 से 25 सितंबर के बीच कॉलेज के द्वारा दिया जाएगा। और फिर 25 सितंबर से 1 अक्टूबर तक, यह तिथि भी याद रखें, 25 सितंबर से 1 अक्टूबर तक आपको परीक्षा फॉर्म भर करके कॉलेज में जमा कर देनी है। दूसरी बात जो अहम जानकारी है कि इस बार दो बार जारी होगा डमी एडमिट कार्ड। मैट्रिक और इंटर दोनों का ही एडमिट कार्ड इस पहली बार तो 15 अक्टूबर को जारी किया जाएगा, ताकि आप देख सकें कि उसमें कहीं कोई हमारा नाम है, माता-पिता का नाम है, जन्मतिथि है, कहीं कोई गलती तो नहीं रह गई है। उस गलती को सुधार करके फिर आप उसे स्कूल या कॉलेज में जमा कर देंगे। फिर दूसरी बार एडमिट कार्ड जारी की जाएगी, तो फिर आप उसमें अपना मिलान कर सकते हैं कि जो मैंने सुधार के लिए दिया था वो सही हुआ या नहीं।
दूसरी जो जानकारी है कि इस बार जो मॉडल पेपर है वो समय से काफ़ी पहले ही जारी कर दी जाएगी। जैसा कि पिछले बार हुआ था कि जो नए पैटर्न लागू किए गए थे पिछले साल 50 परसेंट क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव और 50 परसेंट क्वेश्चन सब्जेक्टिव, तो उसके तैयारी के लिए इस बार अक्टूबर के दूसरे सप्ताह में ही मैट्रिक और इंटर के मॉडल पेपर जारी कर दिए जाएंगे, जिससे आपको परीक्षा की तैयारी करने में काफ़ी मदद मिलेगी। इतना ही नहीं, परीक्षा के दौरान आप ओ एम आर सही से भरें, इसके लिए बोर्ड जो है इस बार डमी ओ एम आर भी जारी करेगा। डमी ओ एम आर जैसा कि आप जानते हैं वस्तुनिष्ठ और सब्जेक्टिव दोनों परीक्षाओं के लिए जारी होगी और 50% क्वेश्चन जैसा कि आप जानते हैं ओ एम आर पर दिया जाता है और 50% क्वेश्चन के लिए उत्तर पुस्तिका होती है, वह भी आपको बोर्ड जारी करेगी और आपको उपलब्ध कराएगी ताकि आप उसका अभ्यास एक बार परीक्षा से पहले ज़रूर कर लें। दूसरी जो परीक्षा से संबंधित शुल्क की जानकारी है तो मैट्रिक के लिए सामान्य वर्ग के लिए आठ सौ तीस रुपये, एस सी एस टी और बी सी के लिए सात सौ तीस रुपये। यहाँ यह ध्यान देने वाली बात है कि यह शुल्क बोर्ड द्वारा जारी की गई है, स्कूल द्वारा आपसे अधिक चार्ज लिए जाएंगे, शुल्क लिए जाएंगे, क्योंकि स्कूल वालों को ऑनलाइन जो काम करवाना होता है उसके लिए अलग से चार्ज देने पड़ते हैं। तो ये सभी स्कूलों पर निर्भर करता है कि कितने कितने वे शुल्क लेते हैं। तो इस जानकारी को ध्यान से देखें और समझें और अपने दोस्तों के बीच अवश्य शेयर करें, क्योंकि एक बहुत ही उपयोगी जानकारी है। आप फॉर्म भरने के लिए तैयार हो जाएं तो इससे तो पहले आप जो बोर्ड जारी करेगी रजिस्ट्रेशन कार्ड, उस कार्ड के लिए स्कूल जाना शुरू करेंगे या कॉलेज जाना शुरू करेंगे। जैसा कि मैंने जो डेट बताया है, तिथि बताई है, उस तिथि को फिर उसके बाद आप फॉर्म भरने की तैयारी शुरू करेंगे। और इस जानकारी को जहां तक हो सके अपने दोस्तों के बीच अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें। मैं बिहार बोर्ड से संबंधित कई वीडियो आपके सामने लगातार देता रहा हूं। इस बार भी मैंने कई विषयों पर वीडियो बनाने की सोची है और कुछ बन भी रहे हैं। तो अगले परीक्षा के लिए आपके जो तैयारी है उसके लिए आप अपने तैयारी में जुट जाएं। धन्यवाद।